गाइज आप सभी भाइयों का स्वागत है sure expert support YouTube channel पर और अपन इस वीडियो में गाइज बात करेंगे न्यूजीलैंड और बांग्लादेश के बीच जो फर्स्ट टी ट्वेंटी मैच खेला जाएगा उसके बारे में। अपन देखेंगे गाइज क्या प्लेइंग 11 आज के मैच में न्यूजीलैंड की होने वाली है, क्या प्लेइंग 11 आज के मैच में बांग्लादेश की होगी, कौन से वेन्यू पे ये मैच खेला जाएगा, किस तरीके का पिच रिपोर्ट होने वाला है, क्योंकि गाइज अभी जो ओडीआई सीरीज इनकी हुई थी उनमें अपन सभी भाइयों ने अच्छी विनिंग की थी और जो जो प्लेयर्स मैंने बताए थे उनसे अपन ने काफी अच्छी विनिंग की। तो आज के मैच के लिए वो कौन से प्लेयर है जिनको लेकर अपन आज के मैच की ग्रैंड लीग में विनिंग कर सकते हैं, साथ में स्मॉल लीग को क्लीन स्वीप कर पाएंगे, तो ये सारी चीजें गाइज अपन इस वीडियो में बात करने वाला हूं। साथ में गाइज एनजेड वर्सेस बीएएन के इस फर्स्ट टी ट्वेंटी मैच में भाई कौन सा प्लेयर ऐसा है जिसको अपन कप्तान वाइस कप्तान बनाए, और guys final team of today match क्या रहेगी वो भी अपन बात करेंगे। तो गाइज मैं आपसे एक ही रिक्वेस्ट करूंगा कि अगर आप इस यूट्यूब चैनल पे पहली बार आए हैं या फिर आप पहली भी आ चुके हैं, बट अगर आपने अभी तक इस यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो जल्दी से जाइए बेल आइकन की घंटी दबा के ऑल प्रेस कर दीजिए, क्योंकि भाई देखिए वीडियो सभी बनाते हैं बट क्वालिटी के साथ अगर आपको बेस्ट इंफॉर्मेशन चाहिए जहां पे आपकी विनिंग लगभग कंफर्म हो जाए तो बिल्कुल आप सही चैनल पे आओ। साथ में गाइज इस वीडियो पे एक छोटा सा लाइक दे देना, क्योंकि आपका एक एक लाइक गाइज भाई को दिल से मोटिवेट करेगा। और जो भाई आज के मैच में बिल्कुल फ्री में खेल कर विनिंग करना चाहते हैं तो वो भी मैं आपको बताऊंगा आप कैसे कर सकते हो। इसलिए पूरा वीडियो लास्ट तक देखोगे हर चीज समझ में आ जाएगी, क्योंकि पहला मैच हमेशा जैकपॉट होता है, बट वो तभी होता है जब आप पूरी इंफॉर्मेशन लेके जाओ, अदरवाइज सबसे ज्यादा लॉस भी फर्स्ट मैच में होता है। इस चीज का आपको ध्यान रखना है। तो NZ versus BAN first T twenty match ये खेला जाएगा गाइज मैकलरन पार्क नेपियर में। और नेपियर के गाइज इस पिच में, इस वेन्यू पर किस तरीके का पिच होने वाला है वो अपन एक बार देखते हैं। गाइज आपको बता दूं यहां पर अभी तक टी ट्वेंटी के पांच मैच खेले गए और इन पांच मैचों में जिन टीम ने पहले बैटिंग की है उसने दो मैच जीते हैं, जिसने सेकंड बैटिंग की उसने दो, और टाई की बात करूं तो एक मैच टाई हुआ है। एवरेज स्कोर की बात करोगे तो 150 का है। तो यहाँ पे गाइस टॉस ज्यादा मैटर नहीं करता, आप कभी भी खेल लो, जो टीम बैश करेगी वही विन करेगी। और एवरेज स्कोर मुझे ऐसा लग रहा है 170 से 180 का यहाँ पे बन सकता है, ऐसी पॉसिबिलिटी है। इसके अलावा एनजेड वर्सेस बीएएन के बीच लास्ट पांच सालों में टोटल 10 मैच खेले गए, जिसमें न्यूजीलैंड ने सात मैच जीते हैं और बांग्लादेश ने केवल तीन ही मैच जीते हैं। तो न्यूजीलैंड का पलड़ा गाइस कहीं ना कहीं भारी रहने वाला है। अब सबसे बड़ी बात आती है कि नेपियर के इस ग्राउंड पे जब अपन टीम बनाने जा रहे हैं अपनी फैंटेसी की, तो अपन जो बॉलर सेलेक्ट कर रहे हैं उनमें अपन स्पिनर्स को ज्यादा रखें या फिर फास्ट बॉलर्स को, ये भी एक सबसे बड़ा क्वेश्चन होता है। तो गाइज उसके लिए मैंने यहाँ पे लास्ट पांच मैचों का डेटा निकाला और उसमें मैंने देखा यहाँ पे टोटल 62 विकेट्स गिरे, जिसमें से फास्ट बॉलर्स को मिले 44 और स्पिनर्स को मिले केवल 18 विकेट। तो यहाँ पे गई जितने भी फास्ट बॉलर है ना, वो बहुत ज्यादा इफेक्टिव होते हैं, उनको सबसे ज्यादा विकेट्स मिलते हैं। तो जो आप team बनाने जाओ ना, उसमें फास्ट बॉलर्स को ज्यादा रखना, और स्पिनर्स अगर आप रखते हो तो ऐसे स्पिनर रखना जो बैटिंग भी कर सकते हो, तो आप ऑलराउंडर्स पे फोकस कर सकते हो। तो मैंने आपके लिए कुछ बॉलर्स और कुछ ऑलराउंडर सेलेक्ट किए हैं जो आप आज के मैच में जरूर रख लेना। कौन होंगे अभी आपको इस वीडियो में आगे पता लगने वाला है। इसके अलावा गाइस आपको बता दूं, इस वेन्यू पर टी ट्वेंटी के जो लास्ट दो मैच खेले गए ना, उनमें कैसा स्कोर बना है। एक मैच 30 मार्च 2021 को हुआ था न्यूजीलैंड और बांग्लादेश के बीच। न्यूजीलैंड ने भाई पहले बैटिंग की 173 बनाए थे और बांग्लादेश यहाँ पे 142 पे ही ऑल आउट हो गया। इसके बाद यहाँ पे दूसरा मैच हुआ, ये न्यूजीलैंड और इंडिया के बीच हुआ 22 नवंबर 2022 को। न्यूजीलैंड 160 बनाया और इंडिया 75 पर ही यहाँ बना पाया। तो गाइस मेरे हिसाब से यहाँ पे जो team पहले बैटिंग करती है ना, उसको थोड़ा बेनिफिट ज्यादा होता है और न्यूजीलैंड काफी स्ट्रॉन्ग साइड है। अब वो चाहे पहले करे सेकंड करे, मैटर नहीं करेगा, बट अगर न्यूजीलैंड पहले बैट करता है तो आप मान के चलिए 170 से 180 स्कोर बन सकता है और वो उसको इजीली डिफेंड भी कर सकता है। तो जो मैंने आपके लिए team कॉम्बिनेशन रेडी किए हैं या जो मैं बताने वाला हूँ वो अभी मैं आगे बताऊंगा, उसको बहुत ध्यान से रखना। और कप्तान वाइस कप्तान का जो सिलेक्शन है ना गाइज, वो भी ध्यान से करना है आज के मैच के लिए, क्योंकि केन विलियमसन नहीं खेल रहे, कई प्लेयर नए जुड़े हैं न्यूजीलैंड साइड से, चाहे वो बांग्लादेश साइड से, तो वो चीज अपने को ध्यान में रखना है कि कौन सा प्लेयर आज के मैच में सेलेक्ट करना है, वो अभी अपन देखेंगे। और बॉलर्स में भी गाइज देखेंगे कौन पावर प्ले में कराएगा और कौन डेथ में कराएगा। और गाइज ये मेरा टेलीग्राम चैनल है, आप देख सकते हैं टेलीग्राम चैनल है मेरा श्योर Expert Support, ठीक है। और मैं ये इसलिए दिखा रहा हूँ क्योंकि बहुत से भाइयों को टॉस के बाद फाइनल team नहीं मिल पाती, तो वो ऐसे चैनलों के साथ जुड़ जाते हैं जहाँ पे आपका लॉस हो जाता है, क्योंकि वहां पे जो team आपको प्रोवाइड की जाती है वो एक्सपर्ट द्वारा बनी हुई नहीं होती। तो अगर आपको एक बेस्ट team चाहिए जो कि एक्सपर्ट द्वारा बनी हुई हो, मैं ये नहीं कह रहा कि इस team से आप जीतोगे ही जीतोगे, बट मैं ये जरूर कहूंगा कि आपकी जीतने की चांसेस बढ़ जाएगी, क्योंकि एक बेस्ट team बनती है एक पूरी skill के साथ, knowledge लगा के, पिच रिपोर्ट को एनालाइज करके। तो अगर आपने टेलीग्राम चैनल मेरा ज्वाइन कर रखा है अच्छी बात है, नहीं कर रखा तो इसी वीडियो के गई डिस्क्रिप्शन में आपको मेरे टेलीग्राम चैनल का लिंक दिख जाएगा, सेम नाम से श्योर Expert Support के नाम से, बस उस लिंक पे आपको क्लिक करना है, आप सीधा टेलीग्राम पे आ जाओगे और वहां पे आपको आज के मैच का या कोई सा भी मैच हो, बीबीएल हो, बिग बैश हो या फिर ये सीरीज हो, हर का अपडेट मिलेगा। तो जरूर ज्वाइन कर लेना है, डिस्क्रिप्शन में लिंक है, कमेंट सेक्शन में भी सबसे टॉप पर मैंने पिन किया हुआ है, वहां से भी जाके आप ज्वाइन कर सकते हो, या डिस्क्रिप्शन में आपको लिखा हुआ दिखेगा join Telegram for free team, उसके नीचे लिंक है, क्लिक करके ज्वाइन कर लेना। पर गाइस ज्वाइन जरूर करना, बिल्कुल फ्री में ज्वाइन होता है, कोई चार्ज नहीं है।
इसके अलावा गाइस बहुत सारे भाई मुझसे पूछते हैं कि भाई आप कहाँ पे खेलते हो, कहाँ पे इन्वेस्टमेंट करते हो। तो गाइस मैं आपको एक चीज़ ज़रूर बोलूँगा, मैं अपना जो हाई इन्वेस्टमेंट है या जे मेरे जितने भी यूज़र्स है वो सभी भाई Real11 ऐप पे खेलते हैं। और Real11 ऐप पे खेलने का भाई पता है सबसे बड़ा रीज़न क्या है, यहाँ पे जीरो जीएसटी चार्ज लगता है, जीरो विड्रॉल चार्जेस लगता है, लोवेस्ट एंट्री फीस लगती है, हंड्रेड परसेंट टीडीएस कैशबैक मिल जाता है और इसके अलावा नो कमीशन ऑन फैंटेसी है। तो Real11 ऐप गाइज आप लोगों के लिए बहुत ही बेस्ट है। और आज के मैच में भी यहाँ पे आप लोगों के लिए फ्री गिव अवे, जहाँ पे आप बिल्कुल फ्री में खेल कर भी विनिंग कर सकते हो। तो वीडियो के डिस्क्रिप्शन में गाइज आपको Real11 ऐप का भी लिंक दिखेगा, क्लिक करके आप ऐप को डाउनलोड कर लेना, मैच ओपन करना, गिव अवे आपको शो हो जाएगा। और ये चीज गाइज मैं खुद नहीं कह रहा, गौतम गंभीर सर भी कह रहे हैं और इन पे भी आप ट्रस्ट कर सकते हो। तो जितने भाई स्मॉल लीग खेलते हैं ना, और वो एक ऐसी ऐप की तलाश में जहाँ पे आपको प्रॉफिट हो, आपको लॉस ना हो, आपका पैसा सेव हो, तो सबसे बेस्ट ऐप है। तो जरूर डाउनलोड करना, डिस्क्रिप्शन में लिंक है, वहां से जाके और इस ऐप पे खेलना स्टार्ट कर देना। बट इस ऐप पे गाइस थोड़ा सा वित्तीय जोखिम इंक्लूड है, कृपया अपने रिस्क पर खेलें, संभल के खेलें। अब guys first T twenty match में न्यूजीलैंड और बांग्लादेश की क्या प्लेइंग इलेवन होने वाली है। फिर सबसे बड़ी बात आती है कि इनमें कई प्लेयर ऐसे हैं जो बेंच पे बैठे हुए हैं, वो भी शायद आज का मैच खेल ले, तो वो उनका रिकॉर्ड कैसा है वो बात करेंगे। तो अपन देखेंगे गाइज अभी इस वीडियो में बाईस प्लेयर्स का रिकॉर्ड, फिर इसमें से जो बेस्ट ग्यारह कौन होने वाले हैं वो देखेंगे, इनमें से कौन सा बॉलर डेथ में कराएगा, कौन सा बॉलर पावर प्ले में कराएगा, ये देखने वाले हैं। इनमें से किसको कप्तान और वाइस कप्तान बनाना चाहिए वो देखने वाले हैं। फिर final team of today match देखने वाले हैं और इनमें से ग्रैंड लीग के लिए कौन बेस्ट पिक होने वाले हैं वो देखने वाले हैं। तो अब ये आने वाले पंद्रह मिनट का वीडियो अगर आपने पूरा देख लिया तो हर चीज आपको समझ में आएगी, नहीं देखा तो बहुत सारी चीजें आप मिस कर जाओगे। इसलिए कह रहा हूं कहीं भी मत जाना, पूरा वीडियो आपको लास्ट तक देखना है। अब सबसे पहले गाइस प्लेइंग इलेवन देखते हैं आज के मैच में। अगर न्यूजीलैंड की तरफ से मैं बात करूं तो फिन एलन के साथ रचिन रविंद्र एक्सपेक्टेड है ओपन करे। वैसे हो सकता है रविंद्र मिडिल ऑर्डर में भी खेल सकता है और टिम सिल्फर्ट से हो सकता है ओपनिंग करा दी जाए। अब वो डिपेंड करेगा टीम किसको ओपन कराती है। बाकी मुझे लगता है रविंद्र को कराना चाहिए, ऐसा मुझे लगता है। इसके अलावा Daryl Mitchell, Glenn Phillips, Mark Chapman, Tim Seifert, Mitchell Santner, Ish Sodhi, Tim Southee, Adam Milne और जैकब डफी। ये एक्सपेक्टेड प्लेइंग इलेवन है जो आज के मैच में न्यूजीलैंड की हो सकती है। बांग्लादेश की तरफ से लिटन दास के साथ सौम्य सरकार ओपन करेंगे ऐसा लगता है। एन हुसैन शैन तो नंबर तीन पे आएंगे, फिर टी हृदय आएंगे, एस हुसैन पटवारी, आफिफ हुसैन, मेहदी हसन मिराज, मेहदी हसन, मुस्तफिजुर रहमान, शोरिफुल इस्लाम और हसन महमूद।
ये एक्सपेक्टेड प्लेइंग इलेवन है जो आज के मैच में बांग्लादेश की रह सकती है। अब एक एक प्लेयर का रिकॉर्ड बताऊँगा, आज के मैच के लिए कौन बेस्ट होने वाला है, सब चीज बताऊँगा। बट गाइज वीडियो पे लाइक कर देना, आप लाइक बहुत कम करते हो। इस वीडियो का टारगेट है गाइज चार हजार लाइक्स का। मुझे पता है आप इतना नहीं देने वाले, पर जितना आपसे हो सकता है जरूर करना। इतना अचीव करा दोगे तो भाई को बहुत अच्छा लगेगा, तो जरूर आप लाइक करना। अब गाइज एनजेड वर्सेस बीएएन के फर्स्ट टी ट्वेंटी मैच में सबसे पहले विकेट कीपर सेक्शन में अपन किसको पिक करें। विकेट कीपर में गाइज आपको दिख रहे हैं टिम सिल्फर्ट। इस वेन्यू पर दो मैच इसने खेले, अड़तीस रन बनाए। लास्ट तीन मैचों में अड़तालीस, उन्नीस, उनतालीस। अब देखिए सिल्फर्ट अगर आज के मैच में ओपन करता है ना, तब तो मैं आपको बोलूंगा डेफिनेटली रख लेना, बट अगर ये मिडिल ऑर्डर में आकर खेलता है तो फिर मैं आपको बोलूंगा मत रखना। बांग्लादेश की तरफ से लिटन दास जो कि ओपन करेगा, बट गाइज इसका रिकॉर्ड है ना न्यूजीलैंड के अगेंस्ट बिल्कुल अच्छा नहीं है। जब ये न्यूजीलैंड के अगेंस्ट खेलता है, दस मैच खेले, एक सौ तेरह रन बनाए केवल ग्यारह के एवरेज से। लास्ट तीन टी ट्वेंटी में पैंतीस, अठारह, पांच। तो लिटन दास उतनी अच्छी चॉइस नहीं है, सिल्फर्ट आपके लिए बेटर चॉइस है। बट अगर सिल्फर्ट ओपन करेगा तो डेफिनेटली मैं रखूंगा। हाँ, अगर सिल्फर्ट मिडिल ऑर्डर में खेलता है आज के मैच में तो फिर मैं लिटन दास के साथ ही जाने वाला हूं। अब सिचुएशन सारी डिपेंड करेगी कि सिल्फर्ट किस पोजीशन पे आता है। मैंने बता दिया है आपको कब और कैसे कंडीशन में दोनों को रखना है। यहाँ पे गाइस बात करें न्यूजीलैंड की बैटिंग सेक्शन की। अब कई प्लेयर ऐसे हैं जो अभी रिसेंटली वर्ल्ड कप में भी खेल के आ रहे हैं, आईपीएल भी खेलते हैं, बहुत ही अच्छे प्लेयर है। इसमें पहला नाम है डैरी मिशेल। इस वेन्यू पर तीन मैच इसने खेले, 46 रन बनाए। बांग्लादेश के अगेंस्ट दो मैच 45 रन, लास्ट दो मैचों में चौदह और आठ। और सबसे बढ़िया बात क्या है, ये बॉलिंग भी कर सकता है। तो क्या आज के मैच में ये बॉलिंग करेगा, अभी अपन देखेंगे कितनी बॉलिंग कर सकता है। ग्लेन फिलिप्स नंबर चार पे खेलेगा और ये है ना बांग्लादेश को बहुत बुरा धोता है। ये मैं नहीं कह रहा, ये इसका रिकॉर्ड कह रहा है। पांच मैच 179 रन, 89 का एवरेज। इस वेन्यू पर 71 का एवरेज, तीन मैच 143, लास्ट तीन मैचों में बयालीस, सिक्सटी नाइन, बाईस। तो फिलिप्स को गाइज आपको कोई नहीं बोलेगा कप्तान वाइस कप्तान बनाने के लिए, बट मैं आपको बोलूंगा टीम में तो रखना ही है। ग्रैंड लीग में सी और वीसी के लिए भी बहुत अच्छी चॉइस है ग्लेन फिलिप्स। फोकस कर लेना, बहुत बढ़िया बैट्समैन है और बॉलिंग भी कर सकता है। मार्क चैपमैन मिडिल ऑर्डर में खेलेगा, इसका रिकॉर्ड बिल्कुल भी अच्छा नहीं है बांग्लादेश के अगेंस्ट, तीन मैच चौदह रन, इस वेन्यू पर दो मैच उन्नीस रन। और फिन एलन जो कि ओपन कर सकता है, पच्चीस की एवरेज से खेलता है बांग्लादेश के अगेंस्ट, इस वेन्यू पर दो मैच बीस रन और लास्ट तीन मैचों में सोलह, तिरासी, तीन।
अब यहाँ पे गाइस कई प्लेयर ऐसे हैं जो बॉलिंग भी कर सकते हैं। कौन कौन है बता देता हूँ। डैरी मिशेल, ये आपको बैटिंग बॉलिंग दोनों करके दे देगा। ग्लैन फिलिप्स को तो भूल के भी रिकॉर्ड मत करना, बैटिंग बॉलिंग दोनों करेगा और साथ में बैटिंग में तो आप देख सकते हैं रिकॉर्ड। और फिन एलन भी गाइज मेरे हिसाब से बहुत अच्छी चॉइस है। तो यहाँ पे ये तीन प्लेयर है जो आप अपनी team में रख सकते हो, मिशेल, फिलिप्स और एलन, बढ़िया चॉइस प्लेयर है। चैपमैन को चाहे मत रखना, कोई दिक्कत नहीं, बट ये तीन प्लेयर रख लेना। इनमें से कई प्लेयर ऐसे हैं जो आपको दो तीन ओवर भी करा के दे देंगे, हो सकता है विकेट भी निकाल के दे दे, तो आप डेफिनेटली फोकस करके चल सकते हैं। बांग्लादेश की बैटिंग सेक्शन में देखिए पहला नाम है शैंतो। शैंतो की अगर मैं बात करूं तो न्यूजीलैंड के अगेंस्ट तीन मैच बावन रन है, लास्ट तीन टी ट्वेंटी में फॉर्म बिल्कुल भी अच्छी नहीं है, चार चौदह चार, तो कहीं ना कहीं फॉर्म के साथ स्ट्रगल चल रहा है। टे हृदय नंबर चार पे खेलेगा, टी ट्वेंटी में छब्बीस का एवरेज है, लास्ट तीन मैचों में उन्नीस सैंतालीस बारह। और यहाँ पे बात करें शमीम हुसैन पटवारी जो कि मिडिल ऑर्डर में खेल सकता है, नंबर पांच पे रिसेंटली इक्यावन रन बना के आ रहा है। तो मेरे हिसाब से गाइज आपके पास यहाँ पे दो बेस्ट चॉइस है, या तो शैंतो, बट इसके साथ पता है वीकनेस क्या है, अभी रिसेंट फॉर्म अच्छी नहीं है। बट पटवारी गाइज इसको बहुत कम लोग लेके आएंगे, पर ये सुपर पिक हो सकता है आज के मैच का। जीएल खेलने वाले या एसएल में थोड़ा रिस्क लेके खेलने वाले फोकस कर सकते हैं, क्योंकि मुझे ऐसा लग रहा है बांग्लादेश के विकेट्स स्टार्टिंग में बहुत जल्दी गिर सकते हैं, तो मिडिल ऑर्डर पे जाकर इनका मैच फंसेगा, तो वहां पर इनके प्लेयर रन बनाएंगे। तो शमीम हुसैन पटवारी पे फोकस करिएगा, एक अच्छा प्लेयर है, रख लेना। अब मैंने रखा है या नहीं रखा है वो मैं अभी आपको आगे बताने वाला हूँ। न्यूजीलैंड के गाइज ऑलराउंडर्स में देखिए मिशेल सैंटनर है, अच्छा खासा रिकॉर्ड है, चार मैच चार विकेट, वेन्यू पे तीन मैच तीन विकेट और अच्छे खासे विकेट ले रखे हैं लास्ट तीन मैचों में पांच विकेट। तो पूरे चार ओवर बॉलिंग करा के देगा और बैटिंग भी अच्छे कर सकता है अगर आती है तो। रचिन रविंद्र को तो हर कोई लेके आएगा, team का स्पिनर है, बाकी इसका थोड़ा बैटिंग में रिकॉर्ड अच्छा नहीं है। बांग्लादेश के अगेंस्ट पांच मैचों में केवल सैंतालीस रन बनाए, पर बॉलिंग में छह विकेट निकाले और अभी रिसेंटली सत्रह रन प्लस एक विकेट लेके आ रहा है। तो मेरे हिसाब से यहाँ पे ये दोनों ही बेस्ट है, रचिन रविंद्र प्लस सैंटनर, जो बैटिंग बॉलिंग दोनों कर सकते हैं और एक अच्छे खासे स्पिनर भी है। वैसे इस पिच पे स्पिनर्स को उतनी ज्यादा मदद नहीं है, बट फिर भी मैं बोलूंगा आप इन दोनों को रख लेना, विकेट निकाल के दे सकते हो और बैटिंग भी तो अच्छी करते ही है, तो जरूर आप रख सकते हो इन दोनों बॉलर्स को। गाइज अभी मैं आपको फाइनल team दिखाऊंगा ना, तब और चीज आपको क्लियर हो जाएगी आज के मैच की, और कप्तान वाइस कप्तान भी आपको बता दूंगा और फ्री गिव अवे का क्वेश्चन भी आने वाला है। बट जो मैंने आप लोगों से प्रॉमिस मांगा है वो जरूर पूरा करिएगा, लाइक जरूर करना, तभी गाइज आज की विनिंग कंफर्म होगी, रिक्वेस्ट है।
बांग्लादेश के ऑलराउंडर्स में देखिए मेहदी हसन मिराज, इनका सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट ऑलराउंडर है, जो कि बैटिंग बॉलिंग दोनों कर सकता है, एक अच्छा प्लेयर है। सौम्य सरकार जो कि फास्ट बॉलिंग भी कर सकता है, बाकी इस वेन्यू पर दो मैच इक्यावन रन है और न्यूजीलैंड के अगेंस्ट बीस का एवरेज है और मोस्ट प्रॉब्ली ओपन कर सकता है, एक बढ़िया प्लेयर है। आफिफ हुसैन जो कि टीम का स्पिनर है और विकेट तो इसको ज़्यादा मिले नहीं है, वैसे न्यूजीलैंड के अगेंस्ट एक ही विकेट मिला है। और मेहदी हसन जो कि स्पिनर है और ये भी अच्छी खासी बॉलिंग कराता है और इस वेन्यू पर एक मैच खेला हुआ भी है और इसने दो विकेट भी निकाले। तो मेरे हिसाब से यहाँ पे इनके चारों ही ऑलराउंडर बेस्ट है, मेहदी हसन, सौम्य सरकार, मेहदी हसन मिराज और आफिफ हुसैन। चाहो तो आप इनके बैट्समैन मत रखो कोई सा भी बांग्लादेश का, बट ये चारों अगर रख सकते हो, इनमें से तीन तो मेरे हिसाब से आप रख ही लेना, मेहदी हसन मिराज, सौम्य सरकार और मेहदी हसन, ये तीन बेस्ट लग रहे हैं आज के मैच के पॉइंट ऑफ व्यू से। न्यूजीलैंड की गई बॉलिंग सिलेक्शन, अब सबसे इंपॉर्टेंट जो बॉलर बनेगा न्यूजीलैंड का, जो आज के मैच के पॉइंट ऑफ व्यू से बात करूं तो टिम साउदी है। काफी टाइम बाद वापसी कर रहे हैं, इनका सबसे मेन बॉलर है एक्सपीरियंस। और अगर आप देखोगे इसका बांग्लादेश के अगेंस्ट रिकॉर्ड आठ मैच सोलह विकेट, वेन्यू पर चार मैच सात विकेट, तो कहीं ना कहीं रिकॉर्ड बहुत अच्छा है इसका हर तरीके से। एडम मिलाइन की बात करें, बांग्लादेश के अगेंस्ट चार मैच छह विकेट, वेन्यू पर दो मैच तीन विकेट, और दोनों फास्ट बॉलर है और इस पिच पे सूटेबल है। इस सोडी की बात करें, इसको थोड़ा सा इस वेन्यू पर विकेट नहीं मिलते, आप देखिए चार मैचों में केवल एक ही विकेट मिला है, बाकी रिकॉर्ड अच्छा है, तीन दो पांच दो सात विकेट है लास्ट तीन मैचों में। और जैकब डफी तीन मैच एक विकेट। तो अगर आप सेंटनर को लेना चाहते हो तो ले लो, अगर नहीं लेना चाहते, अगर आप एक्स्ट्रा फास्ट बॉलर के साथ जाना चाहते हो तो ये दोनों बॉलर रख सकते हो, सऊदी और मिलाइन, ये दोनों मुझे लग रहा है इस पिच पे काफी सूटेबल है। और सोडी को रख सकते हो अगर आप रिसेंट फॉर्म पे जाते हो, जिसकी रिसेंट फॉर्म अच्छी हो तो सेंटनर से बढ़िया सोडी हो सकता है। मैंने आपको बता दिया है हर तरीके से कि कैसे और कब कौन से प्लेयर को रखना है। यहाँ पे गाइस मैं बात करूं बांग्लादेश की बॉलिंग में, तो पहला नाम है शोरीफुल इस्लाम, जो इनका फास्ट बॉलर है, अच्छी खासी बॉलिंग करा रहा है, रिकॉर्ड भी अच्छा है। आप देखिए छह मैच छह विकेट है, लास्ट दो मैचों में दो विकेट है। मुस्तफिजुर रहमान है, बांग्लादेश न्यूजीलैंड के अगेंस्ट आठ मैच चौदह विकेट है, और हसन महमूद को भी लास्ट तीन मैचों से विकेट नहीं मिला है, एक ही विकेट मिला है। तो अभी रिसेंट फॉर्म उतनी अच्छी नहीं है, बट वेन्यू कहीं ना कहीं इसके लिए सूटेबल है। तो हसन महमूद को आप ग्रैंड लीग मेगा कॉन्टेस्ट में ट्राई कर सकते हैं। बाकी स्मॉल लीग के लिए मुस्तफिजुर या शोरीफुल में से कोई एक आप लेके आ सकते हो। अगर आप एक्सपीरियंस के बेस पे जाना चाहते हो, जिसको काफी खेलने का एक्सपीरियंस हो, तो मुस्तफिजुर बेस्ट है, बाकी शोरीफुल एक बेस्ट चॉइस है, जो एक आध विकेट मुझे लगता है निकाल के आपको देने वाला है। अब देखिए गई जब न्यूजीलैंड और बांग्लादेश के बीच जब मैचेस होते हैं ना, तब कुछ प्लेयर्स होते हैं जो कहीं ना कहीं फंसते हैं एक दूसरे बॉलर्स के अगेंस्ट में। तो यहाँ पे ग्लेन फिलिप्स आप देखिए शोरीफुल इस्लाम ने एक बार आउट किया है, बट एक चीज देखना, फिन एलन जिसको अपन रखने की सोच रहे हैं, शोरीफुल इस्लाम यहाँ पे तीन बार आउट कर चुका है फिन एलन को। तो अगर आप फिन एलन को ड्रॉप करना चाहते हो कर सकते हो, क्योंकि शोरीफुल इस्लाम के अगेंस्ट में स्ट्रगल दिख रहा है इसका, फिन एलन का।
इसके अलावा सब एक एक बार आउट है। लिट्टन दास को भी टीम सऊदी यहाँ पे दो बार आउट कर चुका है। तो लिट्टन दास की जगह आप टीम सिल्फट के साथ जाना चाहते हो तो जा सकते हो, क्योंकि सऊदी के अगेंस्ट पे रिकॉर्ड अच्छा नहीं है यहाँ पे लिट्टन दास का। इसके अलावा बाकी सब एक एक बार है। सोमे सरकार को सोडी यहाँ पे तीन बार आउट कर चुका है। हम न्यूजीलैंड के देखिए दो प्लेयर ऐसे हैं जो बेंच पे बैठे हुए, हो सकता है वो भी आज का मैच खेले। एक तो नीशम है और एक बैन सियर्स है, पर मुझे दोनों ही उतने ज्यादा बढ़िया नहीं लग रहे। अगर मैं रखता हूँ तो मैं आपको टेलीग्राम पे जरूर बताऊंगा, आप डिस्क्रिप्शन में लिंक है, वहां पे एक्टिव रहोगे, हर चीज का अपडेट मिलेगा। आप जरूर ज्वाइन करना टेलीग्राम चैनल को। बांग्लादेश की तरफ से देखिए यहाँ पे तनवीर इस्लाम है, तंजिम शाकिब है। तंजिम शाकिब भी गाइस इनका एक बहुत ही बढ़िया बॉलर है, अभी रिसेंटली ओडीआई में बहुत अच्छा करके आ रहा है। तो तंजिम शाकिब अगर आज का मैच खेले तो आप डेफिनेटली team में रख लेना, बहुत ही अच्छे कर रहा है और मुझे लग रहा है टी ट्वेंटी में भी ये जगह बना लेगा, क्योंकि जिस तरीके की फॉर्म में। तो मैं आपको फिर से बोल रहा हूँ, अगर ये लाइनअप में दिखे तंजिम शाकिब, जो मेरे टेलीग्राम पे होगा उनको तो मैं बता ही दूंगा, रख भी लेंगे, पर अगर आप टेलीग्राम पे नहीं आ पाए टॉस के टाइम पर तो इसको डेफिनेटली रखना तंजिम शाकिब को, और रोनी तालुकदार और रिशाद हुसैन। अब गई सबसे इंपॉर्टेंट चीज आती है कि, कि इस फर्स्ट टी ट्वेंटी मैच में कौन सा बॉलर ऐसा है जो 15 से 20 ओवर में बॉलिंग करेगा और कौन सा बॉलर कितने कितने ओवर्स करेगा। तो न्यूजीलैंड साइड से आप देखोगे तो सऊदी और मिलाइन ये आपको डेथ में बॉलिंग कराते हुए दिखेंगे, इसलिए इंपॉर्टेंट बन जाते हैं। मैं आपको इसलिए कह रहा हूं इनको लेने के लिए। बाकी पूरे ओवर मुझे लग रहा है मिलाइन, सऊदी, सोडी, सेंटनर करा सकते हैं और रचिन और जैकब डफी ये हो सकता है आपको दो दो ओवर का स्पेल कराते हुए दिखे। बांग्लादेश की तरफ से मुस्तफिजुर और शोरीफुल इस्लाम ये डेथ में कराएंगे। बाकी पूरे ओवर मुझे लग रहा है मेहदी हसन, शोरीफुल और रहमान कराने वाले हैं और रिमेनिंग ओवर ये सब मिलकर करा देंगे आज के मैच में। अब गाइस फर्स्ट टी ट्वेंटी match की final team of today match क्या रहेगी, बट मैंने आपको एक चीज बता दी है, आप टेलीग्राम पे जरूर एक्टिव रहना टॉस के टाइम पर, ताकि आपको पूरा अपडेट मिल पाए। और दूसरी चीज, Real11 ऐप पर ही अपने को खेलना है, क्योंकि सबसे बेस्ट ऐप है जहां पे आपका जीएसटी फ्री हो जाता है, आपको एंट्री फीस पे कमीशन कम देना पड़ता है, इंस्टेंट विड्रॉल्स मिल जाते हैं, हर तरीके से बेनिफिट ही बेनिफिट है। बाकी आपकी इच्छा है खेलना नहीं खेलना, ठीक है, क्योंकि आप अदर ऐप पे खेलोगे अगर आपको विनिंग भी हो गई ना तो विनिंग पर वो टीडीएस काट लेंगे तीस परसेंट, यहाँ पर उसका भी कैशबैक मिल जाता है। तो ये बेनिफिट आपको कहीं नहीं मिलेगा, केवल यहीं मिलेगा। बाकी आपकी इच्छा हो आपको जहाँ खेलना है खेल ले, बट मैं आपको पर्सनल ओपिनियन मेरा दे रहा हूँ, डिस्क्रिप्शन में लिंक है, जरूर डाउनलोड करना। स्मॉल लीग के लिए सबसे बेस्ट ऐप है, जो भाई two member, three member, four member तक के कॉन्टेस्ट खेलता है, मतलब head to head three member या फोर मेंबर, सबसे बेस्ट ऐप है। इस ऐप पे आ जाना, बढ़िया ऐप है, जरूर विनिंग होती है यहाँ पे, सीरियसली कह रहा हूँ। क्या team बनाई है, विकेट कीपर में लिट्टन दास को रखा है, बाकी सिल्फट एक बेस्ट चॉइस है।
क्योंकि मैंने आपको बताया लिटन दास का थोड़ा रिकॉर्ड अच्छा नहीं है न्यूजीलैंड के अगेंस्ट। बैटिंग सेक्शन में मिशेल फिलिप्स और फिन एलन मैंने तीनों को रखा है और यहाँ पे एन एच हुसैन शांतो को रखा है। ऑलराउंडर में रचिन रविंद्र, मेहदी हसन मिराज, मिशेल सेंटनर और सौम्य सरकार। बॉलिंग में टिम साउदी और शोरीफुल इस्लाम। अब अगर यहाँ पे तंजिम शाकिब अगर आज का मैच खेलता है तो मैं उसको लेके आने वाला हूँ बांग्लादेश की तरफ से, एक बहुत ही अच्छा प्लेयर है। तो ये मेरी टीम है, कप्तान मैंने अभी के लिए रचिन रविंद्र को बनाया। बाकी इस टीम में कोई भी चेंज होगा अपडेट आपको पता है टेलीग्राम पे मिल जाएगा। तो बांग्लादेश और न्यूजीलैंड के बीच जो फर्स्ट टी ट्वेंटी मैच खेला जाएगा उसका मैच डिटेल प्रीव्यू गाइस यहीं खत्म होता है। और आज के मैच का फ्री गिव अवे का क्वेश्चन क्या है? आज के मैच का फ्री गिव अवे का क्वेश्चन है, कौन सा प्लेयर आज के मैच में मैन ऑफ द match रहेगा? ठीक है, कौन सा प्लेयर आज के मैच में मैन ऑफ द match रहने वाला है? आंसर आपको comment सेक्शन में जाके देना है, ये लिख के N Z versus B N. क्या लिखना है comment सेक्शन में? N Z versus B N. जो भी प्लेयर लगता है मैन ऑफ द match रहेगा वो आंसर जाके आप कर सकते हो। ठीक है, तो जरूर आप आंसर जाके करें। तो मेरा वीडियो गाइस फुल इन्फॉर्मेटिव था, एजुकेशन पर्पस से था, और आप हमेशा की तरह इस वीडियो को भी इतना टाइम दिया, प्यार दिया, उसके लिए आप सभी भाइयों का बहुत बहुत धन्यवाद। जाते जाते वीडियो पे लाइक कर जाना, चैनल सब्सक्राइब कर जाना। ठीक है भाइयों, नमस्कार।